AI में Dummy Creation का मतलब ऐसा मॉडल या सिस्टम बनाना है जो वास्तविक डेटा या व्यवहार का नकली, डमी, संस्करन तयार करता है. यह डेटा परीक्षन, सिस्टम डिजाइनिंग या अन्य प्रयोगों के लिए उप्योग होता है. नीचे विस्तार से समझते हैं. एक डमी डेटा जनरेशन, AI मॉडल को असली डेटा की जगा नकली डेटा दिया जाता है, ताकि इसे बिना असली जानकारी का उप्योग किये परीक्षन किया जा सके. उदाहरण के लिए, अगर आपको ग्राहक के नाम और नमबर की ज़रूरत है, तो डमी डेटा में सिर्फ रैंडम नाम और नमबर्स दिये जा सकते हैं. दो, डमी मॉडल क्रियेशन यहाँ AI के बेसिक मॉडल बनाए जाते हैं, जिनमें असली इंटेलिजन्स नहीं होती है, लेकिन वे ऐसा व्यवहार कर सकते हैं, जैसे असली मॉडल कर रहा हूँ. उदाहरण के लिए, चैट बॉट्स में एक डमी मॉडल बना सकते हैं, जो असली ग्राहक बातचीत की नकल कर सके. तीन, सिस्टम टेस्टिंग और डेबगिंग डमी मॉडल का उप्योग सिस्टम में एरर और बक्स को पकड़ने के लिए किया जाता है. असली डेटा या मॉडल के बजाए डमी का इस्तिमाल करने से असली सिस्टम पर कम लोड पड़ता है और टेस्टिंग भी सुरक्षित रहती है. चार प्रोटोटाइपिंग डमी क्रियेशन का एक मुख्य उद्देश है शुरुवाती स्तर पर एक प्रोटोटाइप तयार करना, जिससे सिस्टम की फंक्शनलिटी का अंदाजा लगाया जा सके. AI में डमी क्रियेशन से टेस्टिंग और प्रोटोटाइपिंग आसान हो जाती है, जिससे प्रोड़क्ट का डेवलपमेंट समय और लागत में कमी आती है.